नमस्कार दोस्तों, इंडियन ज्योग्राफी या GEOGRAPHY OF INDIA सीरीज़ में आपका स्वागत है और आप देख रहे हैं हमारा चैनल SANGHARSH THE STRUGGLE। तो अभी इसमें हम लोग दक्कन का पठार का अध्ययन कर, कर रहे हैं। इसके पहले हमने अ, उत्तरी दक्कन का पठार का अध्ययन किया था, जिसमें दंडकारण्य, अ, महान और गड़जात पहाड़ियाँ और जो महानदी बेसिन था या छत्तीसगढ़ का मैदान जिसको कहते हैं, वो उसका अध्ययन किया हमने। ये उत्तरी दक्कन का पठार था। तो अब हम आज इसमें हम बात करेंगे, अब इसके आगे हम बढ़ते हैं, क्योंकि दक्कन का पठार जो काफ़ी विस्तृत है, इसको एक चैप्टर में या एक स्लाइड में सम, एक वीडियो में समेट पाना थोड़ा मुश्किल है, इसलिए इसको कई अलग-अलग छोटे-छोटे वीडियोस बना रहे हैं इसका। तो आज हम बात करेंगे एक दक्षिणी दक्कन के पठार के बारे में। अब दक्षिणी दक्कन का पठार भी को भी अलग-अलग भागों में बांटा गया है। ये दंडकारण्य का पठार हमने लास्ट एपिसोड में इसका आपको क-, इसका वीडियो लास्ट एपिसोड में इस, इसके बारे में हमने पढ़ा था। तो अब हम चलते हैं दक्षिणी दक्कन का पठार। दक्षिणी दक्कन के पठार जो है इसको तीन भागों में बांटकर अध्ययन किया जाता है। तो एक मिनट, बार बार मैं पेन ही लेना भूल जाता। कर्नाटक का पठार, दूसरा है तेलंगाना पठार और तीसरा तमिलनाडु का पठार। तो आज हम बात करेंगे सबसे पहले कर्नाटक का पठार का। कर्नाटक पठार पर जो है ये बेसिकली कर्नाटक में फैल के क्षेत्र में फैला हुआ है। ये है कर्नाटक, इधर उत्तर में यहाँ महाराष्ट्र है, इधर पूरब में तेलंगाना, फिर इधर से आंध्र प्रदेश, और ये रहा इधर से इधर तमिलनाडु, और ये यहाँ फिर इधर से केरल। कुछ ऐसा है कर्नाटक का बॉर्डर। और ये हमारा कर्नाटक की कुछ जगह जिसमें कुछ महत्वपूर्ण स्थान बीदर, गुलबर्गा, बीजापुर, रायचूर, बेलगाम, दांडेली, बादामी, धारवाड़, जिसके नाम पर धारवाड़ क्रम के चट्टानों के बारे में बात की जाती है, BELLARI, ये माइनिंग के लिए फेमस है, HAMPI, HAMPI जैसे जानते हैं कि ये तुंगभद्रा नदी के किनारे है और ये विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। और अब नवीन खोजों के अनुसार बताया जाता है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता का जो विस्तार है, ये आप देख सकते हैं सिंधु घाटी, ये यहाँ से आप अंदाजा लगा सकते हैं यहाँ तक इसका विस्तार यहाँ देखा जा रहा है। तो ये, ये है हमारा HAMPI, जहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार यहाँ तक देखा जा सकता है। ये है कारवार। कारवार एक यहाँ पर पोर्ट भी है जो कि बेसिकली नेवी के लिए इसको डेवलप किया जा रहा है। फिर है मुर्देश्वर, चित्रदुर्ग, सिमोंगा, कालसा, उडुपी, चिकमंगलूर, तुमकुर, हासन, MANGLORE, BENGALURU, कोलार। कोलार भी माइनिंग के लिए फेमस है। BELLARI और कोलार ये दोनों यहाँ माइनिंग के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। कोलार में सोने की खान है, भारत की एकमात्र सोने की खान। मैसूर, नागरहोल और मेकारा या मिरकारा या कुर्ग। कुर्ग एक जिला है, कुर्ग एक एक जनजातीय समूह, एक जनजातीय समूह भी है और बहुत सारी चीज़ें कुर्ग के नाम से मिलती है। चलिए तो फिर आगे हम कर्नाटक पठार के बारे में विस्तार से इसको देखते हैं। यदि कर्नाटक पठार की बात, इसके विस्तार की बात करें तो इसका दक्षिण पश्चिम का एक्चुअली कर्नाटक से केरल, कर्नाटक और केरल में, केरल में कोझिकोड और कन्नूर जिलों में फैले हुए हैं। इसकी चट्टानों में आर्केयन तथा धारवाड़ प्रमुख है। आर्केयन क्रम की जो चट्टान है, अब जैसे कि हम लोग जानते हैं कि आर्केयन क्रम यानी कि वो चट्टान, पृथ्वी का वो काल, आर्केयन चट्टानें उस समय को प्रदर्शित करती है जब पृथ्वी पूर्णतः अजैव था, तो इसमें जीवाश्मों का अभाव पाया जाता है, जीवाश्म होते ही नहीं है। तो जब जीवाश्म नहीं है तो इनमें जीवाश्म ईंधन भी नहीं होंगे, यानी इसमें किसी भी तरह के जैविक मतलब पदार्थ नहीं पाए जाते। ये मुख्यतः धातु, धात्वी खनिजों के लिए जाने जाते हैं आर्केयन क्रम की चट्टानें। और धारवाड़ में, धारवाड़ है, कुडप्पा है, इसमें को, कोयला पाया जाता है। इसकी सबसे ऊंची चोटी कुदरेमुख, कुदरेमुख है। <clears throat> इसके उत्तरी भाग को मलंद तथा दक्षिणी भाग को मैदान कहा जाता है। तुंगभद्रा एवं कावेरी यहाँ की प्रमुख नदियां हैं। ये है एक मैप, मैप ये रहा हमारा यहाँ पर गोवा। अब देखते हैं कर्नाटक के चारों ओर कौन कौन से राज्य हैं, इसको एक बार देख लेंगे। पहले इसका एक बॉर्डर कर दें, सॉरी ये है कर्नाटक हमारा। ये वाइट लाइन जैसे हालांकि दिया हुआ है, फिर भी हम एक खींच देते हैं मोटा मोटी। अब यहाँ पर एक देख सकते हैं, ये है गोवा, इधर महाराष्ट्र, उत्तर में गोवा, पश्चिम में महाराष्ट्र, पूरब में आंध्र प्रदेश और दक्षिण में तमिलनाडु और यहाँ केरल। ये है कर्नाटक की चौहद्दी। और कर्नाटक का पठार मुख्यतः कर्नाटक में है और इसके अलावा इसका विस्तार थोड़ा बहुत तमिलनाडु और ये केरल में देखा जाता है। तो इसे कर्नाटक का जो पठार है इसको हम लोग MESOOR KA PATHAR भी जानते हैं। कर्नाटक पठार का विस्तार जो है कर्नाटक राज्य के अधिकांश क्षेत्र में, इसका विस्तार केरल के कन्नूर, कासरगोड, कासरगोड जहाँ, जहाँ पर कि राष्ट्रीय रबड़ संस्थान स्थित है, कोझिकोड, वायनाड जिलों में भी इसका विस्तार यहाँ तक फैला हुआ है। इसका क्षेत्रफल जो है एक लाख तिरासी हजार तीन सौ चालीस वर्ग किलोमीटर है। इसके पचहत्तर प्रतिशत क्षेत्र पर आर्केन सेल समूह का है और शेष पर धारवाड़ और कुडप्पा। धारवाड़ और कुडप्पा क्रम की चट्टानों में कोयला पाया जाता है, जबकि आर्केन में मेनली आयरन ओर देखा गया है, मिलता है यहाँ पर।
कुछ ऊपरी भाग में दक्कन ट्रैप का बेसाल्ट बेसाल्ट चट्टानें भी पाई जाती है। दक्कन ट्रैप की जो बेसाल्ट चट्टान है, बेसाल्ट चट्टान का मतलब है कि ये इलाका वो वो इलाका कभी समुद्र तल के नीचे, समुद्र के नीचे था। एक्चुअली जो समुद्र का जो सतह है, समुद्री सतह है, वो बेसाल्ट चट्टानों से बना हुआ है और इसकी औसत ऊंचाई 600 से 900 मीटर है। इस प्रकार इसमें जो मणिपुरी की पहाड़ियाँ, चिकम चिकमंगलूर की पहाड़ियाँ और बाबा बुदन की पहाड़ियाँ तक है। इस, इसका विस्तार जो है इन क्षेत्रों तक भी है। बाबा बुदन की सबसे ऊंची चोटी ANAIMUDI है, जो कि सह्याद्री की यानी कि पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी भी है। इसके पश्चात कुदरेमुख है, जो कि कर्नाटक की भी सबसे ऊंची चोटी है। सॉरी, थोड़ा जुकाम है तो इसके लिए माफी चाहूंगा। मैसूर का पठार या कर्नाटक का पठार, इसका जो सामान्य ढाल है वो पूर्व की ओर है, पश्चिम में पश्चिम मतलब और पश्चिम में पश्चिमी घाट, पूरब में पूर्वी घाट तथा दक्षिण में नीलगिरी की पहाड़ियों से का विस्तार है। इस पठार से निकलने वाली प्रमुख नदी कावेरी है और तुंगभद्रा को भी रख सकते हैं। यहाँ प्राचीन आग्नेय चट्टान तथा रूपांत यह प्राचीन आग्नेय तथा रूपांतरित चट्टानों से बना है। इसमें ग्रेनाइट, नीस, क्वार्ट्जाइट चट्टानों की प्रधानता है। यह पठार मैग्नीज, लोहा, सोना से परिपूर्ण है। यहाँ के ग्रेनाइट चट्टानों का उपयोग भवन निर्माण में इसका प्रयोग किया जाता है मार्बल के लिए। यह पश्चिम और दक्षिण में पश्चिमी घाट से घिरा हुआ है। कावेरी नदी मैसूर पठार में कर्नाटक से होकर बहती है। इस क्षेत्र में औसत ऊंचाई जो है इसकी कितनी है? 600 से 900 मीटर। पठार में यहाँ पर BANGLORE, इसके क्षेत्र में ये सारे इलाके आते हैं, BANGLORE, BANGLORE ग्रामीण, चामराजनगर, हासन, कोडागू, उसके अलावा कोलार, मांड्या, मैसूर और तुमकुर। यहाँ का नाम कुरुनाडु भी स्थानीय नाम है इस क्षेत्र का, कुरु करुनाडु। पठा इसका क्षेत्रफल जो है वो लगभग एक लाख नवासी हजार, कहीं एक लाख तिरासी हजार भी मिलता है। यह और ये 800 फीट तक की ऊंचाई है, औसत ऊंचाई है इसकी। इसमें ज्वालामुखी चट्टानों की धारवाड़ पट्टा प्रणाली है। धारवाड़ जो चट्टानें हैं वो ज्वालामुखी चट्टानें हैं। क्रिस्टलीय और ग्रेनाइट भी शामिल है। प्रमुख नदियों में गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, तुंगभद्रा, सारावती और भीमा शामिल है। सारावती में प्रसिद्ध जलप्रपात है जिसे जोग जलप्रपात कहते हैं। ये जोग जलप्रपात किस नदी पर है, इसको थोड़ा भी भी आई रखें। जो जोग जलप्रपात किस पर है? सारावती नदी पर, और यह कर्नाटक में है और कर्नाटक पठार का ही हिस्सा है। पठार के दक्षिण में नीलगिरी पहाड़ियों के ये जो है पठार दक्षिण में नीलगिरी पहाड़ियों सब में विलीन हो जाता है और दक्षिणी क्षेत्रों में वर्षा जो है 80 इंच यानी कह सकते हैं कि 2030 मिलीमीटर से लेकर होती है और उत्तरी क्षेत्र में 28 इंच 710 मिलीमीटर तक होती है। यानी कि दक्षिणी क्षेत्र इसका नम होता है और अपेक्षाकृत, जबकि उत्तरी क्षेत्र शुष्क होता है।
अब यहाँ के उद्योग और उत्पादों की बात करें तो यहाँ से चंदन का निर्यात किया जाता है और इसके अलावा सागौन की लकड़ी का भी जनरली फर्नीचर वगैरह बनाने में उपयोग की और कागज बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। या मैग्नीज, क्रोमियम, तांबा और बॉक्साइट का खनन किया जाता है। बाबा बुदन की पहाड़ियों में बड़े पैमाने पर लोहा अयस्क के भंडार हैं और कोलार का जो है गोल्ड फील्ड्स में सोना है। यहाँ अनाज की बात की जाए तो ज्वार, कपास, चावल, गन्ना, तिल, मूंगफली, तंबाकू और फल, नारियल और कॉफ़ी प्रमुख फसलें हैं, जहाँ जिसमें कॉफ़ी सबसे प्रमुख है। भारत में सबसे कह सकते हैं कि कर्नाटक और केरल में ही कॉफ़ी सबसे ज़्यादा उगाई जाती है। कपड़ा निर्माण, खाद्य और तंबाकू प्रसंस्करण और मुद्रण प्रमुख उद्योग है। कर्नाटक राज्य की राजधानी बेंगलुरु या Bangalore या Bengaluru अधिकांश औद्योगिक विकास का स्थल है। महत्वपूर्ण शहरों में मैसूर, Bangalore और तुमकुरु शामिल है। अब Bangalore जो है, Bangalore को भारत की आईटी राजधानी भी कहा जाता है। जैसे भारत की जो राजधानी है वो नई दिल्ली है, भारत की आर्थिक राजधानी मुंबई को कहा जाता है, जब आईटी राजधानी यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की राजधानी है या टेक्नोलॉजी राजधानी है वो हमारा Bangalore या Bengaluru है। और ये था दोस्तों आज हमारा ये कर्नाटक का पठार। अब नेक्स्ट एपिसोड में हम बात करेंगे तेलंगाना के पठार की। इसमें मैं कोशिश किया है अधिक से अधिक आपको जानकारी दी जाए, और इसमें यदि कुछ छूट रहा हो, आपको लगता है कि और भी कुछ चाहिए तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, कांटेक्ट कीजिए, जैसे कब हो सकता है हमें इसके बारे में सूचित कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए।